हेलो प्रेंग पर जो समस्य आ रहा है यह चो हमारे फ्यूस लगा हुआ है यहां पर परहएं लगा होगा यह मेल आये तो शीरिस में लगाने के बाद थे फ्यूर्ज को हमने कर दिया है करने के बाद अबरinda हुर्य मेलने को यहां पर पर देखे कोंगे कि छोल के ऊड priority यहां पर भाव है लेकिन यहां लगा दिया है लगाने के बाद देख सकते हो हमारे सीरी के बल्ब जो है कैसे यहां पर ग्लो कर रहा है तो यहां पर कोई भी सुचे गा हमारे जो आई आई-ई-डीटी को हम शींज लेगे लेकिन यहां पर यहां पर फ्राब्लेम जो है सॉल्फ होने वाला नहीं है हमारे यहां पर देखे फैन वागर भी बिल्कुल सही चल रहा है तो प्रॉब्लम कहां सही यहां पर हो रहा है देखी वीडियो में बने रही है चैनल में अगर अपर अलिवार आयो तो चैनल को प्लीज जो है सब्स्राइब कर दिया सेर कर कर दो यहां पर इस तरह से हो रहा है तो आप आए जीवेटिकों निकाल करके देख लिए यहां के बाद भी आपका डंड़ होने वाला है यहीं होता है और यहीं ध oppe दिया देखिएगा यहां पर हमारे चनी फोलग होता है यह कंपर है इस तरह से हमारे הד demonstration करने लगता है और तो के हैं यह कभी प्रमाइं श्टास ऑलगवी हो जाता है कभी-कभी आपका गएअ जो आपका जो तो इंडेक्शन जैसे कि सप्लाइज जीते ही बीब अगर देता है यह भी देगा कभी-कभी और कभी-कभी जो है यह बिल्कुल बीब भी नहीं देगा आपका फ्यान भी नहीं चलेगा और आप जो है अपने जो आई-जी-बिटी है इसको चेंज करते रहेंगे लेकिन आपक क्य ent пришके करके जो है इसको दुबारा से हम प्लगिन करेंगे यह फट्लग ये करके देखेंगे देखिये तो थोड़ा सा विडियो में बने लेए हम इसको फटाफोड निकाल लेते हैं और कभी भी रिपेर करने के बाद भी जो है या तो आई-जी-बीट वगर्ण जो भी आप आप देंस करते हों आप पे चेंस करने के बाद भी जह है पहला चीज़ आपको तो चनफर्म करने के लिए एक बार जो है आपका जो सीरीज का जो कनेक्शन होता है तो उहां पर लगा करके दिखिएगा जरूर उसके बाद ही कनफर्म होने के बाद जो है डायरेक्सिश सप्लाइई में इसको जो है लगाईएगा तो यह बारा सो वाट का इंडेक्शन है तो एक और समस्या एक और चीज के कारण जो है इस तरह से हमारे बल्ब जो है ग्लो करता है और शौर्टिंग दिखाता है तो यह भी हम बताएंगे यहां पर तो यह देखिए हमारे बल्ब जो है ग्लो नहीं करना चाहिए तो देखिए हमने इसको सिरिस में कनेक्शन दी दिया है स्विच भी दिया हुआ है और देख सकते हो हमारे बल्ब जो है यहां पर बिल्कुल आफ है और यहां पर हमारे वाइपर बारा ऐसी जो हमने अभी तक लगाएं नहीं है तो देखें हम यहां पर दूसरा जो है वाइसे लगाएंगे कि अब तो नमबर थोड़ा सा यहां पर हमारे जो वाइपर बराएस है अलग-अलग होता है लेकिन फांक्षन इसका जो हैसी होता है तो यह सेम टू सेम एक इस तरह का जो 1200 वाट का इंडेक्सन है तो वहां से हमने इसको निकाला है सेम मॉडल है यहां पर सेम पीसीबी है तो इसी का नमबर देखिए इसमें अलग नमबर लिखा हुआ है तो यह भी हम दिखाएंगे यहां पर तो फटाफट इसको सॉल्डिंग करेंगे सॉल्डिंग करके जो है एक बार फिर से हम जो है लगा करके कंफर्म करेंगे कि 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 तो लगाते समय आइसी जो है उसका जो कट बना हुआ है कट जो है जरूर इसका जो डिरेक्शन होता है तो डिरेक्शन डेक्ट करके आपको लगाना चाहिए डिरेक्शन बना होता है वहां पर तो अगर पहले बार आप लगा रहे हो। IC को निकाल रहे हो। अब हमारे DCB को ओपर लिखा होता है। तो यह देखिए, IST को हमने लगा दिया है। अभी देख सकते हो। हमने यह जो है इसको लगाया है… लेकिन हमारे बाल्ब बिलक्ल ग्लो नहीं हुआ है। एक तो यह हम इंडिक्शन में जो है बेटाएंगे बेठा करने करके देखेंगे कगर सीरिस कब अगर बिल्कुल नहीं जल रहा है तो यह चीज़ क्लियर ही कि हमारे सीब्सेवी जो है सोरी बिल्कुल सही हो चुका है देख सकते हो फैन भी अभी चलने लगा है और हमारे सीरीज का बल्ब जो है बिल्कुल ओन ने हो रहा है कि यानि कि हमारे प्रॉब्लम जो है बिल्कुल सही जो है यहां पर हो चुका है मेरे वर इस तरह से प्रावलम होता है दो देखे वाइपर बारा इसी का नंबर यहां पर थोड़ा सा अलग है जो यहां पर देखेısı कभी कभी हमारे यह eg8 पर यह लगा होता है चाहर्य एक प्रकूद हमारे नपर endo लगा होता है तो यह खराब होने का वज़से भी जो है कभी-कभी इस तरह से जो है इंडेक्शन में जो है प्रॉब्लम देखने को मिलता है लेकिन बहुत ही कम आपको दिखाई देगा तो आप जो है आइजी बीटु को चेंज करते रहेंगे फ्यूस को जो है लगाते आपको जो है वायपर डरा इस सीको निकालना है एक वायवार के अगर यहीं हो रहें तो अके हमारे आड़ देखिफिए लग की होता है इसको जो निखाल करें रहें तो यह थीम चीज jugar के कारण ही से सवाटिंग